हेलो नोस्ते दोस्तों हमारे ब्लॉक में स्वागत है देखे मैं आज क्या बनाई हूं अपने घर पे सब्जी किस चीज का सब्जी बनाई हूं यह है बंडा आप लोग इसको नाम सुनें की नहीं कमेंट करके ज़रू बताएगा इसका सब्जी खाये हैं की नहीं इसको देखे बंडे को अच्छे से छील लिए हैं अच्छे से वाकाय दे इसको चल रहे हैं अब काटने और इसको देखे लंबे-लंबे भाग में काट लिए हैं अब चुटे-चुटे भाग में काटेंगे जैसे आलू का सब्जी बनाते हैं उसी तरीके से बनाया जाता है और बहुत ही लगता खाने में देखिए इसको इदम जैसे पनीर लग रहा है पनीर की तरह कट भी रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है काटने में इधर देखिए काट लिए है इसमें थोड़ा सा नमक लगा के आदा घंटा क्लिए रख देंगे क्योंकि इसमें थोड़ा सा इसका पानी चुनचुनाता है हाथ में खाने में भी थोड़ा सा लगता है इस यहां रख देते हैं इसमें तक इसका जो पानी है निकल जाए बंडे का पानी निकल जाए नमक आ देदा अच्छान लिए है इधर ले लिए हैं प्याज काटकी बड़ा हुआ प्याज था इसको काट लिए हैं अब इसको निकल लेते हैं बाहर और प्याज भी डालकी इसको मिざईंजार में पीच लेते हैं पे आज डीए मिक्सी जान इप्स ने इसी में झाल करने मिक्स ने ड्लेती हैं अब इस में डालेंगे थोड़ा सा जीरा एक चुटकी देख सकते हैं जीरा डाल दिये हैं और dhu तीन डाल دे रहे हैं करीपत्ता करीपत्ता कर सौट बहुत ही अच्छा लगता है ये सब्सक्राइब करें दो है मसालेदार उसमें डाल सकते हैं देखिए दोनों हो गया है विदा डाल देते हैं अधरक मिर्ची लेशन का पेस्ट अब इन सब चीजों के अच्छे से भून लेते हैं और थोड़ा सा हो जाए क्योंकि लेशन जल्दी नहीं होता है इसलिए पहले मैं इसको डालती हूं अब अब मेरी वीडियो जरूरा नहीं देखते हैं बहुत ही अच्छा लगता है इसका सब्जी इदर देखिए हो गया है सारा लेशन प्याज प्याज अच्छे से भून गया है अब इसमें डाल देते हैं मसाला देखिए इदर ले लिए हैं एक राजेश गरम मसाला उसको डाल लगता है अब माजना देते हैं तो की अच्छ कुछ कर दो सब्सक्राइब इसको डाल देते हैं और इदर देते हैं देखिए आदा चंम्मच मैं हल्दी भा दिल दिया है अब द General डल देखिए ङान ये डाल तक के अच्छ अच्छ भी दिखंगर धिकनल तक मिस्तधक करते लिकी मासला पक गया है थे इसको अच्छ धिमियाज पहने दो-तिर मुर期ोंत प्रporड़ कर अदेगे मसाला में इसका सब्जा के अच्छे से में मिल सभी हो गया है मसाला में अब इसको एक चंप नमक डालकों कर डी इसमें गड़ है कि वीयों कोव कम लगा थोड़ा नमक्र डाल द यहां अब इस अच्छे से मिक्स कर देते हैं नमक को अब नीचे कितना अच्छा पर रहा है अब इदर ढग देते हैं 20 सूर्छ मिन्हेटीब धोगया है पानी डाल देते हैं पानी ज़्यादा डालेंगे क्योंकि ग्रेवी दार सबजी अच्छा नहीं लगता है लस्बसे दार अच्छा लगता है इसलिए थोड़ा साई पानी डालें इसको पकने के लिए ही देखिए इधर अब पाई डालके डग देते हैं देखिए इधर खोल के आप लोग को दिखाते हैं अच्छे से सबजी बलकने लगा है अब यहां पर देखिए सबजी देख रहे हैं इसमें उबाल भी आ गया है अच्छे से सबजी में अब इसको दो-तिन मड़ तक यह और पका लेंगे और पग भी गया है देखिए इधर आप लोग को दिखाते हैं सब्जी अच्छे तरीके से पक गया है पूरी तरीके से बहुत ही अच्छा पक गया है और इधर काटको आप लोग को दिखाते हैं कितना अच्छा कट भी रहा है आप लोग मेरे वीडियो पसंद आया तो लाइक और से सब्सक्राइ अब बहुत ही अच्छा लगता है इसको पूड़ी या पराठा से खाए सब्जी को देख सकता है सब्जी पग गया है अच्छे से इसको मैं नीचे उतार लिए हूँ अब कटोरी में निकाल के आप लोग को दिखाते हूं कितना टेश्टी बना है सब्जी कितना अच्छा लग अब दिख रहा है और खाने में कितना टेश्टी होगा अब मेरी वीडियो आप लोग जरूर अपने दोस्तों में सेयर करिए और आप लोग मेरी वीडियो को अंतर जरूर देखिए चलिए मेलते हैं किसी नेस्ट वीडियो में बाब बाए